हेलो दोस्तों, स्क्रू थ्रेड चैप्टर के वीडियो ट्यूटोरियल में आपका स्वागत है। स्क्रू थ्रेड्स का साधारण मतलब होता है चूड़ियाँ, जो कि आमतौर पर बोल्ट्स, स्टड्स और स्क्रूज के ऊपर और नट्स के अंदर देखी जाती हैं। यह चैप्टर फॉर्मूला बेस्ड है और आगे पढ़े जाने वाले चैप्टर्स का बेस है। इस चैप्टर में हम सीखेंगे कि फास्टनर्स और उनके प्रकार, स्क्रू थ्रेड्स, नोमेनक्लेचर और terminology, method to construct different thread forms, how to conventionally represent screw thread forms. आइए सबसे पहले हम फास्टनर्स के बारे में सीखते हैं। कोई भी दो या दो से अधिक चीज़ों को आपस में जोड़ने के लिए जो डिवाइसेस इस्तेमाल किए जाते हैं उन्हें फास्टनर्स कहते हैं। फास्टनर्स दो प्रकार के होते हैं। पहला परमानेंट फास्टनर्स, जैसे कि लोहे के दो पार्ट्स को परमानेंट जोड़ने के लिए वेल्डिंग की जाती है। दूसरा टेम्परेरी फास्टनर्स, जिसमें नट्स, बोल्ट्स, स्क्रूज, स्टड्स आदि आते हैं, जैसा कि आपको चित्र में दिखाया गया है। अब हम परमानेंट फास्टनर्स के बारे में सीखते हैं। जो फास्टनर्स चीज़ों को आपस में परमानेंटली जोड़ने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं उन्हें परमानेंट फास्टनर्स कहते हैं। उदाहरण के तौर पर वेल्डिंग, रिविटिंग, ग्लूइंग एसेट्रा, जैसा कि आपको चित्र में दिखाए गए हैं। अब हम टेम्परेरी फास्टनर के बारे में जानते हैं। टेम्परेरी फास्टनर्स चीज़ों को आपस में टेम्परेरली जोड़ने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं ताकि ज़रूरत पड़ने पर हम चीज़ों को आसानी से और बिना ब्रेक किए अलग कर सकें।
टेम्परेरी फास्टनर्स दो प्रकार के होते हैं। थ्रेडेड फास्टनर्स जैसे कि nuts, bolts, studs, screws etcetera. Non threaded fasteners जैसे कि keys, cotters, pins, dowels etcetera. हम आगे के चैप्टर में फास्टनर्स के बारे में डिटेल से जानेंगे। इस चैप्टर में हम सिर्फ़ थ्रेड्स के बारे में जानेंगे। किताब के पेज नंबर 26 पर इन सब टॉपिक्स के बारे में आपको विस्तार से जानकारी दी गई है। स्क्रू थ्रेड एक ऑपरेटिंग एलिमेंट है जिसके द्वारा थ्रेडेड फास्टनर काम करता है। यहाँ चित्र एक में स्क्रू थ्रेड्स को दिखाया गया है। इन्हीं थ्रेड्स के कारण हम नट और बोल्ट को आपस में टाइट और लूज कर पाते हैं। आइए अब हम स्क्रू थ्रेड्स की एप्लीकेशन को जानें। स्क्रू थ्रेड्स दो पार्ट्स को आपस में जोड़ने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं, जैसा कि आपको चित्र एक में दिखाया गया है। एक पार्ट को दूसरे की तरफ़ मूव करने के लिए भी स्क्रू थ्रेड्स का इस्तेमाल किया जाता है, जैसा कि आपको चित्र दो में दिखाया गया है। आइए यहाँ हम स्क्रू थ्रेड से रिलेटेड कुछ टर्म्स को जानेंगे। क्रेस्ट, वह टॉप सरफेस जो थ्रेड की साइड्स को आपस में जोड़ता है, उसे क्रेस्ट कहते हैं, जैसा कि आपको चित्र में दिखाया गया है। रूट, वह बॉटम सरफेस जो थ्रेड की साइड्स को आपस में जोड़ता है, उसे रूट कहते हैं, जैसा कि आपको चित्र में दिखाया गया है। फ्लैंक, क्रेस्ट और रूट के बीच के सरफेस को फ्लैंक कहते हैं, जैसा कि आपको चित्र में दिखाया गया है।
एंगल ऑफ़ थ्रेड दो फ्लैंक्स के बीच के एंगल को एंगल ऑफ़ थ्रेड कहते हैं। जैसा कि आप चित्र में देख रहे हैं। डेप्थ ऑफ़ थ्रेड क्रेस्ट और रूट के बीच के डिस्टेंस को डेप्थ ऑफ़ थ्रेड कहते हैं। जैसा कि आप चित्र में देख रहे हैं। पिच दो क्रेस्ट या दो रूट्स के बीच के डिफरेंस को पिच कहते हैं। जैसा कि आप चित्र में देख रहे हैं। फंडामेंटल ट्रायंगल एक ट्रायंगल जिसकी दो साइड्स थ्योरेटिकल डेप्थ को रिप्रेजेंट करें, उसे फंडामेंटल ट्रायंगल कहते हैं। यहाँ चित्र में फंडामेंटल ट्रायंगल आपको एबीसी के द्वारा दिखाया गया है। एपेक्स फंडामेंटल ट्रायंगल के शार्प टॉप कॉर्नर को एपेक्स कहते हैं। जैसा कि चित्र में आप देख रहे हैं। मेजर सिलेंडर वो इमेजिनरी सिलेंड्रिकल सरफेस जो सिर्फ़ एक्सटर्नल थ्रेड्स के क्रेस्ट्स को टच करता है, उसे मेजर सिलेंडर कहते हैं। जैसा कि आप चित्र में देख रहे हैं। माइनर सिलेंडर वो इमेजिनरी सिलेंड्रिकल सरफेस जो सिर्फ़ एक्सटर्नल थ्रेड्स के रूट्स को टच करता है, उसे माइनर सिलेंडर कहते हैं। जैसा कि चित्र में आप देख रहे हैं। पिच सिलेंडर वो इमेजिनरी सिलेंड्रिकल सरफेस जो स्क्रू थ्रेड्स के डायामीटर को दर्शाता है, उसे पिच सिलेंडर कहते हैं। जैसा कि चित्र में आप देख रहे हैं।
मेजर डायामीटर एक थ्रेड फॉर्म में ऊपर और नीचे के क्रेस्ट्स के बीच के डायामीटर को मेजर या आउटसाइड डायामीटर कहते हैं, क्योंकि यह दो क्रेस्ट्स के बीच का डायामीटर होता है, इसलिए इसे क्रेस्ट डायामीटर भी कहते हैं। जैसा कि चित्र में आप देख रहे हैं। माइनर डायामीटर एक थ्रेड फॉर्म में ऊपर और नीचे के रूट्स के बीच के डायामीटर को माइनर डायामीटर कहते हैं, क्योंकि यह दो रूट्स के बीच का डायामीटर होता है, इसलिए इसे रूट डायामीटर भी कहते हैं। जैसा कि चित्र में आप देख रहे हैं। पिच डायामीटर पिच सिलेंडर के डायामीटर को पिच डायामीटर कहते हैं, जैसा कि चित्र में आप देख रहे हैं। अडेंडम एक्सटर्नल थ्रेड के केस में अडेंडम मेजर और पिच डायामीटर के बीच का डिस्टेंस होता है, जैसा कि चित्र में आप देख रहे हैं। डिडेंडम एक्सटर्नल थ्रेड के केस में डिडेंडम पिच और माइनर डायामीटर के बीच का डिस्टेंस होता है, जैसा कि चित्र में आप देख रहे हैं। किताब के पेज नंबर 27 पर इन सब टॉपिक्स के बारे में आप विस्तार से पढ़ सकते हैं। अब हम स्क्रू थ्रेड से रिलेटेड कुछ टर्म्स के बारे में जानेंगे, जैसे कि external threads, internal threads, straight threads, taper threads, right hand threads, left hand threads, single और मल्टीपल स्टार्ट थ्रेड्स। एक्सटर्नल थ्रेड्स किसी ऑब्जेक्ट के बाहरी सतह पर बने हुए थ्रेड्स को एक्सटर्नल थ्रेड्स कहते हैं।
उदाहरण के तौर पर bolts, studs, screws, cylinders, shafts, pipes, bulbs, bottles आदि पर बने हुए थ्रेड्स जैसा कि चित्र में दिखाया गया है। यहाँ तक कि आपके पेन के दो हिस्सों को जोड़ने के लिए भी एक्सटर्नल और इंटरनल थ्रेड्स का इस्तेमाल किया जाता है। इंटरनल थ्रेड्स किसी ऑब्जेक्ट के अंदरूनी सतह पर बने हुए थ्रेड्स को इंटरनल थ्रेड्स कहते हैं। उदाहरण के तौर पर नट्स, पाइप्स, कैप्स, पेन्स आदि के अंदर की ओर बने हुए थ्रेड्स जैसा कि आपको चित्र में दिखाए गए हैं। किताब के पेज नंबर 30 पर इन सब टॉपिक्स के बारे में आप विस्तार से पढ़ सकते हैं। Straight and taper threads. Straight threads, जो थ्रेड्स स्ट्रेट सतह जैसे कि सिलेंड्रिकल सतह पर तैयार की जाती है, उसे स्ट्रेट थ्रेड्स कहते हैं। इसी कारण इसे सिलेंड्रिकल या पैरेलल थ्रेड्स भी कहते हैं। टेपर थ्रेड्स, जो थ्रेड्स टेपर्ड सतह जैसे कि कोन पर तैयार की जाती है, उसे टेपर्ड थ्रेड्स कहते हैं, जैसा कि चित्र में आप देख रहे हैं। किताब के पेज नंबर 31 पर इन सब टॉपिक्स के बारे में आप विस्तार से पढ़ सकते हैं। आइए अब हम right hand and left hand threads के बारे में जानें। दो थ्रेडेड ऑब्जेक्ट को आपस में जोड़ने के लिए उनके थ्रेड्स का एक दूसरे के अपोजिट डायरेक्शन में होना बहुत ज़रूरी होता है। उदाहरण के तौर पर नट और बोल्ट को आपस में टाइट करने के लिए उनके थ्रेड्स का अपोजिट डायरेक्शन में होना ज़रूरी है, वरना वो आपस में टाइट नहीं होंगे। इसे आप अपने पेन के दोनों हिस्सों को बंद और खोल करके देख सकते हैं। राइट हैंड थ्रेड्स, यदि हम बोल्ट और नट को आपस में टाइट करने के लिए बोल्ट को नट के अंदर घड़ी की सुई की डायरेक्शन में घुमाते हैं तो उसे राइट हैंड थ्रेड्स कहते हैं। लेकिन बोल्ट को नट के अंदर घड़ी की सुई की दिशा में हम केवल तभी घुमा सकते हैं जब बोल्ट के थ्रेड्स की डायरेक्शन लेफ़्ट हैंड की तरफ़ और नट के थ्रेड्स की डायरेक्शन राइट हैंड की तरफ़ होगी। इस प्रकार से राइट हैंड थ्रेड्स के केस में नट्स में थ्रेड्स की डायरेक्शन राइट हैंड की तरफ़ और बोल्ट्स पर थ्रेड्स की डायरेक्शन उसके ठीक अपोजिट यानी कि लेफ़्ट हैंड की तरफ़ होगी। जैसा कि चित्र में आप देख रहे हैं। लेफ़्ट हैंड थ्रेड्स, यदि हम बोल्ट और नट को आपस में टाइट करने के लिए बोल्ट को नट के अंदर घड़ी की सुई की अपोजिट डायरेक्शन में घुमाते हैं तो उसे लेफ़्ट हैंड थ्रेड्स कहते हैं। लेकिन बोल्ट को नट के अंदर घड़ी की सुई की अपोजिट डायरेक्शन में आप केवल तभी घुमा सकते हैं यदि बोल्ट के थ्रेड्स की डायरेक्शन राइट हैंड की तरफ़ और नट के थ्रेड्स की डायरेक्शन लेफ़्ट हैंड की तरफ़ होगी। इस प्रकार से लेफ़्ट हैंड थ्रेड्स के केस में नट्स में थ्रेड्स की डायरेक्शन लेफ़्ट हैंड की तरफ़ और बोल्ट्स पर थ्रेड्स की डायरेक्शन उसके ठीक अपोजिट यानी कि राइट हैंड की तरफ़ होगी। जैसा कि चित्र दो में आप देख रहे हैं, किताब के पेज नंबर 31 पर इन सब टॉपिक्स के बारे में आपको विस्तार से जानकारी दी गई है। आपने अक्सर नोट किया होगा कि कुछ थ्रेडेड मेंबर्स आपस में जल्दी टाइट हो जाते हैं तो कुछ थ्रेडेड मेंबर्स को बार-बार रोटेट करना पड़ता है। यह नंबर ऑफ़ स्टार्ट्स की वजह से ही होता है। आइए अब हम जानें कि सिंगल और मल्टीपल स्टार्ट थ्रेड्स क्या होते हैं। सिंगल स्टार्ट थ्रेड, जो थ्रेडेड मेंबर्स एक कंप्लीट रोटेशन में थ्रेड की सिंगल पिच जितना डिस्टेंस ट्रेवल करते हैं, उन्हें सिंगल स्टार्ट थ्रेड्स कहते हैं। सिंगल स्टार्ट थ्रेड्स आमतौर पर दो चीज़ों को मजबूती से टाइट करने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं, जैसे गाड़ियों में हब के साथ रिम को अटैच करने के लिए। मल्टीपल स्टार्ट थ्रेड्स, जो थ्रेडेड मेंबर्स एक कंप्लीट रोटेशन में नंबर ऑफ़ स्टार्ट्स गुना पिच जितना डिस्टेंस ट्रेवल करते हैं, उन्हें मल्टीपल स्टार्ट थ्रेड्स कहते हैं। इसलिए मल्टीपल स्टार्ट थ्रेड्स अधिक उपयोगी हैं, क्योंकि यह एक सिंगल रोटेशन में सिंगल स्टार्ट थ्रेड्स के कंपैरिजन ज़्यादा डिस्टेंस ट्रेवल करते हैं।
उदाहरण के तौर पर मल्टीपल स्टार्ट थ्रेड्स आमतौर पर वाटर टैप्स में, बोतल कैप्स में, टूथपेस्ट लिड्स इत्यादि में इस्तेमाल किए जाते हैं। जैसा कि चित्र में आप देख रहे हैं, सिंगल स्टार्ट थ्रेडेड मेंबर्स का travel distance in their relative members equal to pitch होता है। डबल स्टार्ट थ्रेडेड मेंबर्स में travel distance in their relative members twice to pitch होता है। ट्रिपल स्टार्ट थ्रेडेड मेंबर्स में travel distance in their relative members three times to pitch होता है। किताब के पेज नंबर 32 पर इन सब टॉपिक्स के बारे में आपको जानकारी दी गई है। स्क्रू थ्रेड फॉर्म्स एक थ्रेड प्रोफ़ाइल की कंप्लीट शेप को स्क्रू थ्रेड फॉर्म कहा जाता है। यह दो प्रकार की होती है, एक ट्रायंगुलर फॉर्म, दूसरी स्क्वायर फॉर्म। ये दोनों थ्रेड फॉर्म्स आगे फर्दर क्लासिफाइड होते हैं, जैसा कि आपको फ्लो चार्ट में दिखाया गया है। किताब के पेज नंबर 33 पर इन सब टॉपिक्स के बारे में आपको विस्तार से जानकारी दी गई है। यह thread form sir Wasp Whitworth के द्वारा इन्वेंट की गई है, जिस वजह से इसे विटवर्थ थ्रेड फॉर्म भी कहा जाता है। BSW इसकी शॉर्ट फॉर्म है। यह थ्रेड फॉर्म ब्रिटेन में इस्तेमाल की जाती है। आइए अब हम BSW thread form को कंस्ट्रक्ट करने का तरीका सीखें। सबसे पहले हम एक रेक्टेंगल ड्रॉ करेंगे जिसकी विड्थ 3p और फिक्स हाइट या थ्योरेटिकल डेप्थ 0.960491 p के बराबर होगी। P का मतलब होता है पिच, जो कि आपको गिवन होगी या एज्यूम करनी होगी। आमतौर पर पिच 20 टू 70 mm के बीच आपको गिवन होती है, अदरवाइज आप पिच को एज्यूम भी कर सकते हैं। और एक बात, रेक्टेंगल की हाइट फिक्स होती है पर इसकी विड्थ फिक्स नहीं होती, आप इसे कम या ज्यादा कर सकते हैं, जैसा कि चित्र में आप देख रहे हैं। अब हम इस रेक्टेंगल में 0.5 p के डिस्टेंसेस पर वर्टिकल लाइंस ड्रॉ करेंगे, जिससे हम इस रेक्टेंगल को बराबर हिस्सों में बांट देंगे।
जैसा कि चित्र में आप देख रहे हैं, अब हम वर्टिकल लाइंस की सहायता से इस रेक्टेंगल में ट्रायंगल्स ड्रॉ करेंगे, जैसा कि चित्र में आप देख रहे हैं। यहाँ दो डायगोनल्स के बीच का एंगल 55 डिग्री होगा, जिसे हम एंगल ऑफ़ थ्रेड कहते हैं। जैसा कि चित्र में आप देख रहे हैं, अब हम 0.640327 पी के डिस्टेंस पर दो हॉरिजॉन्टल लाइंस ड्रॉ करेंगे, जो हमें एक्चुअल डेप्थ को दर्शाती है। एक्चुअल डेप्थ को हम स्मॉल डी से डिनोट करेंगे। जैसा कि चित्र में आप देख रहे हैं, अब हम एक्चुअल डेप्थ की हॉरिजॉन्टल लाइन से 0.137329 पी के डिस्टेंस पर क्रेस्ट और रूट्स के लिए सेंटर्स ड्रॉ करेंगे। जैसा कि चित्र में आप देख रहे हैं, अब हम इन सेंटर्स से 0.137329 पी के रेडियस के साथ कंपास की मदद से कर्व्ड क्रेस्ट्स और रूट्स को ड्रॉ करेंगे। जैसा कि चित्र में आप देख रहे हैं, अब हम क्रेस्ट और रूट्स के बीच की डायगोनल लाइंस को डार्क करेंगे। जैसा कि चित्र में आप देख रहे हैं, इस पोर्शन को फ्लैंक कहा जाता है। अब हम राइट और लेफ़्ट हैंड साइड्स के रूट्स के आउटर पॉइंट्स को फ्री हैंड लाइंस के मदद से आपस में जोड़ेंगे। जैसा कि चित्र में आपको दिखाया गया है, अब हम इन ट्रायंगल्स के बीच सेक्शन लाइंस ड्रॉ करेंगे। जैसा कि चित्र में आप देख रहे हैं, क्योंकि यह थ्रेड प्रोफ़ाइल आपको कटिंग प्लेन के द्वारा दिखाई गई है और इस तरह से हम BSW thread form को कंस्ट्रक्ट करेंगे। और एक बात, कंस्ट्रक्शन में इस्तेमाल किए गए फॉर्मूलाज को आपको याद ही करना होगा। ये सभी फॉर्मूलाज आपको किताब के पेज नंबर 42 पर इकट्ठे दिए गए हैं। किताब के पेज नंबर 33 पर BSW thread form के बारे में आप और अधिक विस्तार से पढ़ सकते हैं।
ब्रिटिश एसोसिएशन थ्रेड फॉर्म यह thread form Bureau of Indian Standard के द्वारा बीएसडब्ल्यू थ्रेड फॉर्म की जगह भारत में इस्तेमाल करने के लिए रिकमेंड की गई है। यह थ्रेड फॉर्म आमतौर पर छोटे इंस्ट्रूमेंट्स में इस्तेमाल की जाती है। बीए थ्रेड फॉर्म को कंस्ट्रक्ट करने का तरीका भी बीएसडब्ल्यू थ्रेड फॉर्म की तरह ही है। जैसा कि चित्र में आपको दिखाया गया है, यहाँ केवल फॉर्मूलाज अलग हैं, जैसे कि theoretical depth, actual depth, crest और root truncation, angle of thread, crest और रूट रेडियस। किताब के पेज नंबर 36 पर बीए थ्रेड फॉर्म के बारे में आपको विस्तार से जानकारी दी गई है। सेलर्स और American thread form. As the name indicates, this thread form is used in America. यह थ्रेड फॉर्म आमतौर से nuts, bolts, screws, tapped holes में इस्तेमाल की जाती है। सेलर थ्रेड फॉर्म को कंस्ट्रक्ट करने का तरीका बीएसडब्ल्यू थ्रेड फॉर्म की तरह ही है, जैसा कि चित्र में आपको दिखाया गया है। यहाँ भी केवल फॉर्मूलाज अलग हैं, जैसे कि theoretical depth, actual depth, crest और root truncation, angle of thread. यहाँ क्रेस्ट और रूट फ्लैट होंगे। किताब के पेज नंबर सैंतीस पर सेलर थ्रेड फॉर्म के बारे में आपको विस्तार से बताया गया है। यूनिफाइड और आईएसओ थ्रेड फॉर्म, इसे मैट्रिक थ्रेड फॉर्म के नाम से भी जाना जाता है। यह एक बेसिक आईएसओ थ्रेड प्रोफ़ाइल है। इस थ्रेड प्रोफ़ाइल में कर्व्ड रूट्स और फ्लैट क्रेस्ट्स होते हैं। यह थ्रेड फॉर्म जनरल पर्पसेस के लिए इस्तेमाल की जाती है। यूनिफाइड थ्रेड फॉर्म को कंस्ट्रक्ट करने का तरीका भी बीएसडब्ल्यू थ्रेड फॉर्म की तरह ही है, जैसा कि चित्र में आपको दिखाया गया है। यहाँ भी केवल फॉर्मूलाज अलग हैं, जैसे कि theoretical depth, actual depth, crest truncation, root truncation, angle of thread. जैसा कि हमने आपको बताया, यहाँ फ्लैट क्रेस्ट होंगे और कर्व्ड रूट होंगे। यहाँ रूट का रेडियस 0.144 पी के बराबर होगा। किताब के पेज नंबर उनतालीस पर यूनिफाइड थ्रेड फॉर्म के बारे में आपको विस्तार से जानकारी दी गई है। लोनहर्स थ्रेड फॉर्म। यह thread form American thread form की तरह ही है। इसे जर्मनी में इस्तेमाल किया जाता है। लोनहर्स थ्रेड फॉर्म को कंस्ट्रक्ट करने का तरीका भी अमेरिकन थ्रेड फॉर्म की तरह ही है। जैसा कि चित्र में आपको दिखाया गया है, यहाँ केवल कुछ फॉर्मूलाज अलग हैं, जैसे कि theoretical depth, actual depth, angle of thread. American thread form की ही तरह यहाँ भी फ्लैट क्रेस्ट और रूट होंगे। किताब के पेज नंबर उनतालीस पर लोनहर्स थ्रेड फॉर्म के बारे में आपको विस्तार से जानकारी दी गई है। स्क्वायर थ्रेड फॉर्म। यह थ्रेड फॉर्म पावर ट्रांसमिशन के लिए इस्तेमाल की जाती है। यह थ्रेड फॉर्म आमतौर से bench vises, machine vises, screw jacks, valve spindle इत्यादि में इस्तेमाल की जाती है। आइए अब हम स्क्वायर थ्रेड फॉर्म को कंस्ट्रक्ट करने का तरीका सीखें। सबसे पहले हम एक रेक्टेंगल ड्रॉ करेंगे जिसकी एज्यूम्ड विड्थ 3.5 पी और फिक्स्ड हाइट या एक्चुअल डेप्थ 0.5 पी के बराबर होगी। जैसा कि चित्र में आप देख रहे हैं, अब हम इस रेक्टेंगल में 0.5 पी के डिस्टेंस पर वर्टिकल लाइंस ड्रॉ करेंगे, जिससे हम इस रेक्टेंगल को बराबर हिस्सों में बांट देंगे। जैसा कि चित्र में आप देख रहे हैं, अब हम वर्टिकल लाइंस की सहायता से फ्लैट क्रेस्ट और रूट्स को ड्रॉ करेंगे।
जैसा कि चित्र में आप देख रहे हैं, यहाँ एंगल ऑफ़ थ्रेड 90 डिग्री होगा। जैसा कि चित्र में आपको दिखाया गया है, अब हम राइट और लेफ़्ट हैंड साइड्स के रूट्स के आउटर पॉइंट्स को फ्री हैंड लाइंस के मदद से आपस में जोड़ेंगे। जैसा कि चित्र में आप देख रहे हैं, अब हम सेक्शन लाइंस को ड्रॉ करेंगे। जैसा कि चित्र में आपको दिखाया गया है, क्योंकि यह थ्रेड प्रोफ़ाइल आपको कटिंग प्लेन के द्वारा दिखाई गई है और इस तरह से हम स्क्वायर थ्रेड फॉर्म को कंस्ट्रक्ट करेंगे। यहाँ पर आपको स्क्वायर थ्रेड फॉर्म के कुछ रियल लाइफ एग्जांपल्स दिखाए गए हैं। किताब के पेज नंबर 40 पर स्क्वायर थ्रेड फॉर्म के बारे में और अधिक विस्तार से जानकारी दी गई है। Acme thread form. Acme thread form square thread form की मॉडिफाइड फॉर्म है। यह थ्रेड फॉर्म आमतौर से bench vises, lathe machines, valves इत्यादि में इस्तेमाल की जाती है। आइए अब हम एक्मे थ्रेड फॉर्म को कंस्ट्रक्ट करने का तरीका सीखें। सबसे पहले हम एक रेक्टेंगल ड्रॉ करेंगे, जिसकी अज्यूम्ड विड्थ 3.5 p और फिक्स्ड हाइट या एक्चुअल डेप्थ 0.5 p plus 0.254 mm के बराबर होगी। जैसा कि आपको चित्र में दिखाया गया है, अब हम इस रेक्टेंगल में 0.5 p के डिस्टेंस पर वर्टिकल लाइंस ड्रॉ करेंगे, जिससे हमें इस रेक्टेंगल में छोटे-छोटे बॉक्सेस प्राप्त होंगे। जैसा कि चित्र में आप देख रहे हैं, अब हम फ्लैट क्रेस्ट और रूट्स को ड्रॉ करने के लिए इन बॉक्सेस में सेंटर्स मार्क करेंगे। जैसा कि चित्र में आप देख रहे हैं, अब हम इन सेंटर्स पॉइंट से 0.3707 गुना पिच विड्थ के फ्लैट क्रेस्ट और रूट्स को ड्रॉ करेंगे।
जैसा कि चित्र में आप देख रहे हैं। अब हम क्रेस्ट्स और रूट्स के बीच फ्लैंक्स को ड्रॉ करेंगे। जैसा कि चित्र में आप देख रहे हैं, यहाँ एक क्रेस्ट से दूसरे क्रेस्ट के बीच का डिस्टेंस सिंगल पिच के बराबर है। जैसा कि चित्र में आप देख रहे हैं और दो फ्लैंक्स के बीच का एंगल 29 डिग्री है। जैसा कि चित्र में आपको दिखाया गया है। अब हम राइट हैंड और लेफ़्ट हैंड साइड्स के रूट्स के आउटर पॉइंट्स को फ्री हैंड लाइन की मदद से आपस में जोड़ेंगे। जैसा कि चित्र में आपको दिखाया गया है। अब हम सेक्शन लाइंस को ड्रॉ करेंगे। जैसा कि चित्र में आप देख रहे हैं, क्योंकि यह थ्रेड प्रोफ़ाइल आपको कटिंग प्लेन के द्वारा दिखाई गई है। आप यहाँ अनवांटेड लाइंस को इरेज भी कर सकते हैं, जैसे कि 0.5 mm डिस्टेंस वाली vertical lines, marked centre points and rectangle. जैसा कि आपको चित्र में दिखाया गया है और इस तरह से आप एक्मे थ्रेड फॉर्म को कंस्ट्रक्ट करेंगे। यहाँ पर आपको एक्मे थ्रेड फॉर्म के कुछ रियल लाइफ एग्जांपल्स दिखाए गए हैं। किताब के पेज नंबर 41 पर एक्मे थ्रेड फॉर्म के बारे में आपको और अधिक विस्तार से बताया गया है। Knuckle thread form. Knuckle thread form भी स्क्वायर थ्रेड फॉर्म की मॉडिफाइड फॉर्म है। इस थ्रेड प्रोफ़ाइल में कर्व्ड क्रेस्ट्स और रूट्स होते हैं। यह थ्रेड फॉर्म आमतौर से railway carriage couplings, bulbs, bottles neck इत्यादि पर इस्तेमाल की जाती है। आइए अब हम नकल थ्रेड फॉर्म को कंस्ट्रक्ट करने का तरीका सीखें। सबसे पहले हम एक रेक्टेंगल ड्रॉ करेंगे जिसकी एज्यूम्ड विड्थ 3.5 p और फिक्स्ड हाइट या एक्चुअल डेप्थ 0.5 p के बराबर होगी।
जैसा कि चित्र में आपको दिखाया गया है, अब हम इस रेक्टेंगल में 0.5 पी के डिस्टेंस पर वर्टिकल लाइंस ड्रॉ करेंगे, जिससे हमें इस रेक्टेंगल में छोटे-छोटे बॉक्सेस प्राप्त होंगे। जैसा कि चित्र में आपको दिखाया गया है, अब हम कर्व्ड क्रेस्ट्स और रूट्स को ड्रॉ करने के लिए इन बॉक्सेस के सेंटर्स को ड्रॉ करेंगे। जैसा कि चित्र में आप देख रहे हैं, अब हम इन सेंटर्स से 0.25 पी के रेडियस के साथ कंपास की मदद से कर्व्ड क्रेस्ट्स और रूट्स को ड्रॉ करेंगे। जैसा कि चित्र में आप देख रहे हैं, अब हम राइट और लेफ़्ट हैंड साइड्स के रूट्स के आउटर पॉइंट्स को फ्री हैंड लाइंस की मदद से आपस में जोड़ेंगे। जैसा कि चित्र में आप देख रहे हैं, अब हम सेक्शन लाइंस को ड्रॉ करेंगे। जैसा कि चित्र में आप देख रहे हैं, क्योंकि यह थ्रेड प्रोफ़ाइल आपको कटिंग प्लेन के द्वारा दिखाई गई है। आप यहाँ अनवांटेड लाइंस को इरेज भी कर सकते हैं, जैसे कि 0.5 mm डिस्टेंस वाली वर्टिकल लाइंस। जैसा कि चित्र में आपको दिखाया गया है और इस तरह से हम नकल थ्रेड फॉर्म को कंस्ट्रक्ट करेंगे। यहाँ पर आपको नकल थ्रेड फॉर्म के कुछ रियल लाइफ एग्जांपल्स दिखाए गए हैं। किताब के पेज नंबर 41 पर नकल थ्रेड फॉर्म के बारे में और अधिक विस्तार से आपको बताया गया है। Buttress thread form. Buttress thread form square और we thread form की कंबाइंड थ्रेड फॉर्म है। यह थ्रेड फॉर्म आमतौर से वहाँ इस्तेमाल होती है जहाँ प्रेशर एक ही डायरेक्शन में ट्रांसमिट होना हो, उदाहरण के तौर पर बेंच वाइजेस। आइए अब हम बट्रेस थ्रेड फॉर्म को कंस्ट्रक्ट करने का तरीका सीखें। सबसे पहले हम एक रेक्टेंगल ड्रॉ करेंगे जिसकी अज्यूम्ड विड्थ 3p और फिक्स्ड हाइट या थ्योरेटिकल डेप्थ पिच के बराबर होगी।
जैसा कि चित्र में आपको दिखाया गया है, अब हम इस रेक्टेंगल में सिंगल पिच के डिस्टेंस पर वर्टिकल लाइंस ड्रॉ करेंगे, जिससे हमें इस रेक्टेंगल में स्मॉल बॉक्सेस प्राप्त होंगे। जैसा कि चित्र में आप देख रहे हैं, अब हम इन बॉक्सेस में डायगोनल्स ड्रॉ करेंगे। जैसा कि चित्र में आप देख रहे हैं, यहाँ वर्टिकल और डायगोनल लाइन के बीच का एंगल 45 डिग्री के बराबर है। जैसा कि चित्र में आप देख रहे हैं, अब हम 0.75 पिच के डिस्टेंस पर दो हॉरिजॉन्टल लाइंस ड्रॉ करेंगे, जो हमें एक्चुअल डेप्थ को दर्शाता है। एक्चुअल डेप्थ को हम स्मॉल डी से डिनोट करेंगे। जैसा कि चित्र में आपको दिखाया गया है, अब हम क्रेस्ट और रूट्स को ड्रॉ करेंगे। जैसा कि चित्र में आप देख रहे हैं, अब हम राइट और लेफ़्ट हैंड साइड्स के रूट्स के आउटर पॉइंट्स को फ्री हैंड लाइन की मदद से आपस में जोड़ेंगे। जैसा कि चित्र में आप देख रहे हैं, अब हम सेक्शन लाइंस को ड्रॉ करेंगे। जैसा कि चित्र में आप देख रहे हैं, क्योंकि यह थ्रेड प्रोफ़ाइल आपको कटिंग प्लेन के द्वारा दिखाई गई है और इस तरह से आप बट्रेस थ्रेड फॉर्म को कंस्ट्रक्ट करेंगे। यहाँ पर आपको बट्रेस थ्रेड फॉर्म के कुछ रियल लाइफ एग्जांपल्स दिखाए गए हैं। किताब के पेज नंबर 42 पर मॉडिफाइड बट्रेस थ्रेड फॉर्म को दिखाया गया है और इसके बारे में और अधिक विस्तार से जानकारी दी गई है। आइए अब हम जानेंगे कि एक सिंपल सरफेस पर एक्सटर्नल थ्रेड्स कैसे बनाई जाती है। एक्सटर्नल थ्रेड्स के लिए आमतौर पर दो टूल्स इस्तेमाल किए जाते हैं। पहला थ्रेडिंग डाई, दूसरा डाई स्टॉक। इन दोनों टूल्स की मदद से ही एक्सटर्नल थ्रेड को बनाया जाता है, जैसा कि चित्र में आपको दिखाया गया है।
How internal threads are cut. आइए अब हम जानेंगे कि एक सिंपल सरफेस में इंटरनल थ्रेड्स कैसे बनाई जाती है। इंटरनल थ्रेड्स के लिए आमतौर पर तीन टूल्स का इस्तेमाल किया जाता है। ट्विस्ट ड्रिल। ट्विस्ट ड्रिल का इस्तेमाल सरफेस में होल ड्रॉ करने के लिए किया जाता है। टैप। टैप का इस्तेमाल होल में थ्रेड्स कट करने के लिए किया जाता है। टैप रेंच। टैप रेंच का इस्तेमाल टैप को घुमाने के लिए किया जाता है ताकि टैप थ्रेड्स कटिंग कर सके। इन तीनों टूल्स की मदद से ही इंटरनल थ्रेड्स को बनाया जाता है, जैसा कि चित्र में आपको दिखाया गया है। कंपैरिजन ऑफ थ्रेड कटिंग। यहाँ पर आपको एक्सटर्नल और इंटरनल थ्रेड कटिंग में डिफरेंस दिखाया गया है। कन्वेंशनल रिप्रेजेंटेशन ऑफ थ्रेड्स। आइए अब हम जानेंगे कि थ्रेड्स को कन्वेंशनली ड्राइंग शीट पर कैसे रिप्रेजेंट करें। आप थ्रेड्स को ड्राइंग शीट पर तीन मेथड्स के द्वारा कन्वेंशनली रिप्रेजेंट कर सकते हैं। नंबर एक, डिटेल्ड रिप्रेजेंटेशन मेथड। नंबर दो, स्कीमेटिक रिप्रेजेंटेशन मेथड। नंबर तीन, सिंप्लीफाइड रिप्रेजेंटेशन मेथड। किताब के पेज नंबर 44 पर इन सब टॉपिक्स के बारे में आपको विस्तार से बताया गया है। Detailed representation of threads. Detailed representation method में हम एक्सटर्नल और इंटरनल थ्रेड्स को इस तरीके से रिप्रेजेंट करेंगे जैसा कि चित्र में आपको दिखाया गया है। यहाँ स्लैंटिंग लाइंस क्रेस्ट्स और रूट्स को डिनोट करेंगी, जैसा कि चित्र में आपको दिखाया गया है। यहाँ वी थ्रेड फॉर्म्स में क्रेस्ट और रूट शार्प वी की तरह होंगे, जैसा कि चित्र में आप देख रहे हैं। यहाँ थ्रेड रन आउट को आप इस तरीके से रिप्रेजेंट करेंगे, जैसा कि चित्र में आप देख रहे हैं।
Schematic representation of threads. Schematic representation method में हम एक्सटर्नल और इंटरनल थ्रेड्स को इस तरीके से रिप्रेजेंट करेंगे जैसा कि आपको चित्र में दिखाया गया है। यहाँ लॉन्ग थिन लाइंस क्रेस्ट को रिप्रेजेंट करेगी और शॉर्ट थिक लाइंस रूट्स को रिप्रेजेंट करेगी। Simplified representation of threads. Simplified representation method में हम एक्सटर्नल और इंटरनल थ्रेड्स को इस तरीके से रिप्रेजेंट करेंगे जैसा कि आपको चित्र में दिखाया गया है। यहाँ थिक कॉन्टिन्यूस लाइंस क्रेस्ट को रिप्रेजेंट करेंगी और थिन कॉन्टिन्यूस लाइंस रूट को रिप्रेजेंट करेगी। यहाँ थ्रेड रन आउट को आप इस प्रकार से रिप्रेजेंट करेंगे और होल्स में थ्रेडिंग को इस प्रकार से रिप्रेजेंट करेंगे। Steps to draw standard conventions of threads. आइए अब हम कुछ स्टैंडर्ड कन्वेंशंस को ड्रॉ करने का तरीका सीखेंगे, जैसे कि for external thread, for through threaded hole, for blind threaded hole. किताब के पेज नंबर सैंतालीस पर इन सब टॉपिक्स के बारे में आप विस्तार से पढ़ सकते हैं। Steps to draw external threads. सबसे पहले गाइडेड कमांड्स की मदद से हम सीखेंगे कि एक्सटर्नल थ्रेड्स को कैसे ड्रॉ करें। यहाँ कंस्ट्रक्शन के साथ साथ ही स्टेप्स को बताया गया है।
Steps to draw through threaded hole. आइए अब हम गाइडेड कमांड्स की मदद से सीखेंगे कि थ्रो थ्रेडेड होल को कैसे ड्रॉ करें। यहाँ भी कंस्ट्रक्शन के साथ साथ ही स्टेप्स को बताया गया है। Steps to draw blinded threaded hole. आइए अब हम गाइडेड कमांड्स की मदद से जानेंगे कि ब्लाइंड थ्रेडेड होल्स को कैसे ड्रॉ करें। यहाँ भी कंस्ट्रक्शन के साथ साथ ही स्टेप्स को बताया गया है।
How to dimension external threads. आइए अब हम जानेंगे कि एक्सटर्नल थ्रेड्स की डायमेंशनिंग कैसे करें। थ्रेड्स हमेशा एक नोट के द्वारा स्पेसिफाई होते हैं। यह नोट हमें थ्रेड फॉर्म, नॉमिनल साइज़ और पिच को दर्शाता है। उदाहरण के तौर पर जैसा कि आपको चित्र में दिखाया गया है, यहाँ पर M metric thread को, 10 नॉमिनल डायामीटर को और 1.0 पिच ऑफ़ थ्रेड को दर्शाता है। आप टिपिकल मेथड के द्वारा थ्रेड लेंथ को भी शो कर सकते हैं, जैसा कि आपको चित्र में दिखाया गया है। How to dimension threaded hole. आइए अब हम जानें कि थ्रेडेड होल की डायमेंशनिंग कैसे करें। थ्रेडेड होल की डायमेंशनिंग करने के लिए आमतौर पर कुछ चीज़ों का ध्यान रखा जाता है, जैसे कि tap drill size, drill depth, threaded form, nominal size, pitch, threaded depth. जैसा कि आपको चित्र में दिखाया गया है, यहाँ 8.5 टैप और ड्रिल साइज़ को, 20 डीप ड्रिलिंग डेप्थ को, M मैट्रिक थ्रेड को, 10 नॉमिनल डायामीटर को, 15 थ्रेडेड डेप्थ को दर्शाता है। धन्यवाद। आप और ज़्यादा जानकारी के लिए हमारी वेबसाइट www.gbdpublications.com पर भी संपर्क कर सकते हैं।